प्रेंट स्वागत आपका अर्शनारों सविगर में आजम बनाएंगे पोहा उसकी ने हमने यहाँ पे त्री हंड्रेड ब्राव पोहा ने लिया है एक प्यांच को बारी काट लेंगे एक कप में उफनी लेंगे एक कप हरा माटन लेंगे एक कप गादर मारी कटावा ने लेंगे एक आल्व को बारी बारी काट लेंगे एक नेवु ने लेंगे दो हरी मेर्श को काट लेंगे थोड़ा साहारा दनिया ने लेंगे कड़ी पत्ता ने लेंगे, आदा छोटा चमच जीरा ने लेंगे, एक छोटा चमच राय ने लेंगे, एक छोटा चमच चेनी लेंगे, थोड़ा सा भूजी अनंपी ने लेंगे अब कडाई गरम होने के बाद और डानेंगे और डानके फली डाल देंगी मुंफली पच्छे से बोल देंगे लोग फलेम पे हमने मुंफली पच्छे से बोल दिया है अब इसको अम्रिकान देते हैं उसी कडाई में हम दो तीन चम्मस पॉइंट डान देंगी और गरम होने के बाद जीरा और राई डान देंगी जीरा और राई अच्छे से बोलने के बाद हरी मिर्श डान देंगी अब हम कड़ी पत्त डान देंगी इन सब को थोड़ा सा भून लेंगे प्यास को डाल देंगे, प्यास को भी अच्छी से भून लेंगे प्यास सोफ्ट हो चुबा है, अब हम आलू, गाज और मतर भी डाल देंगे इन सब को भी अच्छी से भून लेंगे सब्जी और अच्छी से पकाएंगे जब तक हमारे सब्जी आपकरी इस दब तक हमने पोई को अच्छी से दो लिया है अब इसमें चोटा चमस्चीनी आदा चोटा चमस्चनमक डाल के अच्छी से मिक्स कर लेंगे अब हम समझें वो चेक कर लेते हैं सब्जी वो लोफ लैंपे हां ढग ढग के पढ़ाएंगी सब्जी सॉफ्ट हो चुकी है अब देड़ चोटा चमस्चनमक डाल देंगी स्वाद अनुसार नमक डालेंगी इन सब को अच्छी से मिक्स कर लेंगी सब्जी वो टक के हम एक मिनट तक पकाएंगी अब यह सब्जी अच्छी से पक चुके हैं अब हम इसमें डाल देंगी पोर पोवे पोम अच्छी से मिक्स कर लेंगी सब्जीयों में फ्लेम को लो रखेंगी अब हम एक नीबू का जूस डाल देंगी मौफली डाल रेंगी जो हमने मौन के रखा था इन सब को भी अच्छी से मिक्स कर लेंगी हरा दन यह भी डाल देंगी पोवे पोटेंगी गैस को अफ कर देंगी अब हमारे पोवन के रेड़ी है अगर आप वही रेस्पी पसंदा है तो वीडियो वो लाइक, सब्सक्राइब और सेर करें पूआ सेर कर देंगी कर देंगी पूआ